आज मैं हलुआ बनाने की सबसे आफान तरीका की रेश्पी आप लोगों के लिए लेके आई हूँ अगर आप लोग इस तरीके से हलुआ बनाएंगे तो आपका हलुआ एकदम परफेक्ट बनेगा तो चलिए जटपर से बना लेते हैं तो इसे बनाने के लिए हमें चाहिए होगा एक कटोरी बेसन इधर हमने गैस पे पैन चरहा दिया है पैन में डालेंगे आधा कटोरी घी तो हमने एक कटोरी बेसन लिया है जिसके लिए हमको आधा कटोरी घी लेना है घी को मेल्ट होने दे उसके बाद ये बेसं डाल दे तो बेसं डाल के गैस के फ्लेम को एकदम धीमा कर दे धीमी आज पे ही इस हलुआ को बनाना है High फ्लेम पे बेसं का हलुआ नहीं बनता है नहीं तो आपका हलुआ खड़ाब हो जाएगा तो चलिए फिर इसे धीमी आज पर इसे हम मिलाते हुए चला लेंगे अब यहां पर हमायट कर दे रहा है दो चमच सूजी सूजी ऑप्सनल है अगर आपको मन हो तो डाले नहीं तो कोई बात नहीं है तो चलिए सूजी हमने डाल दिया और इसको मिलाते हुए धीमी आज पर भूनना जैसे जैसे भूनेगा इसका घी छोड़ते जाएगा तो आप यहां देखेंगे कितने अच्छे तरीके से घी छोड़ रहा है और बहुत ही अच्छे तरीके से मेल्ट हो चुका है बेसन में से अब सौन्दा सौन्दा खुसबू भी आने लगा है इसमें डालने के लिए हमने दो चमज दूद में छेफायत धागा केसर का लिया है जिसको हम बाद में डालेंगे इसको साइड में रख देते हैं बेसन अब अच्छे तरीके से भून चुका है इसका कलर भी केसर वाला दूद और इसको अच्छे तरीके से मिलाएंगे केसर वाला दूद डालने से बहुत ही अच्छा खिला खिला बेशन का हलुआ बनके त्यार होगा तो चलिए फिर इसे हमने डाल दिया और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है अब हम इसमें यहाँ पर डाल दे रहे हैं एक कटोरी पानी हमने बेशन का यूज किया है तो एक कटोरी पानी हम इसमें डाल दे रहे हैं पानी डाल के इसको मिलाते हुए चलाएंगे अब यहाँ पर आप यहाँ देखेंगे हलुआ आप गाढ़ा हो चुका है अब हम इसमें डाल देते हैं एक चमच घी घी डालके इसको मिला लेंगे आप लोग एक बार मेरे तरीके से बेशन का हलुआ जरूर बना के देखिएगा और मुझे जरूर कमेंट करके बताईएगा कि आप लोगों को कैसा लगा तो चलिए अब हम इसमें डाल दे रहे हैं थोरा सा दो चुटकी लाईची पाउडर साथ में डालेंगे थोरा सा कम और काजू लिया है आप अपने टेस्ट के अनसा ड्राइफ डाल सकते हो तब हम इसे चलिए सभी चीजों कापस में मिक्स कर लेते हैं बेशन का हलुआ बनके त्यार एक खाने के लिए चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं यहां पर हलुआ के उपर से धोरा सा ड्राइफ डालके इसको हम गार्णिस कर लेंगे चलिए फिर हमने इसके उपर से ड्राइफ डाल दिया है आप लोग ए बेशन का हलुआ बनाईए और खाईए अगर आप लोग को बेशन के हलुआ की रेश्पी पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज्यादा ज़्यादा सेयर करें थांक यू